पूल कुरूप से मिलने ता है क्योंकि एक बार को आप सोचिए आथिर उस बच्चे की गलती क्या होती है जो एक गरीब खर पे पैदा होता है और उसको बेहतर सिक्षा से वंचित बना पड़ता है सिक्षा के सामने एक पैसे की दिवार खड़ी है जो जितनी उचि दिवार लांग सकता है जो जितना अधिक पैसा सिक्षा पे खर्च कर सकता है वो उतनी बहतर सिक्षा पा सकता है लेकिन अगर एक देश एक है लोग तांत्रिक देश है तो सिक्षा भी सबको एक समान रूप से तो मिलनी ही चाहिए आज पर स्थिती ये है कि एक तरफ तो प्राइवेट स्कूल है जो लूट के अटे बने हुए है वहाँ पे आप एडमीशन कराने जाएंगे तो सिर्फ एडमीशन के नाम पे ही आपको दस अजार बीस अजार रुपे देना होगा और कमीशन खोरी का ऐसा धंधा है कि कॉपी, किताब, टाई, बेल, ड्रेस, प्रूता कहां से खरीदना है ये आप नहीं तै करेंगे तै करेंगे वो प्राइवेट स्कूल वागा यानि आम लोगों की मेहनत की आखरी कोडी उनके जेब से वसूल लेना चाहते है और दूसरी तरफ सरकारी स्कूलों में न तो परियाप्त टीचर है न परियाप्त बेल्डिंग है 2019 का ही ये पुराना आकड़ा है कि हर 100 में से 52 स्कूलों में या तो एक टीचर हैं या दो टीचर है और उनी टीचरों के उपर जिम्मेदारी ठोपती जाती है कि जनगड़ना करो, मतगड़ना करो, पसुगड़ना करो, तमाम काम करवाए जाती और 19 के बाद से तब से कितने टीचर रिटायर हुए होंगे और 18 के बाद से कोई टीचर की वैकेंसी भी नहीं आप खुद भी सोच सकते हैं ये परिस्तिती और कितनी बिगड़ी है इसलिए हम लोग ये मांग उठा रहे हैं चाहे कोई राश्पती का बच्चा हो या किसी मजदूर का सबको सिक्षा एक समान मिलनी चाहिए और विश्योर करोट से नहीं फ्रेम चंद ने अपने दौर में भी कहा था कि एक सब ये समाज में उची से उची तालीम मुफ्थ होनी चाहिए और इसका पूरा खर्च गवर्मेंट को उठाना चाहिए तो कि हमारे देश को पौज से ज़्यादा आवशक्ता तालीम कीए और सिक्षा से चुड़ता हुआ ही दूसरा मुद्धा हम लोग उठा रहे हैं दूसरा मुद्धा है रोजगार का रोजगार की परिस्थती ये है कि आज सरकारी सेक्टर हो या प्राइवेट सब कुछ ठेका सम्विता के हवाले किया जा रहा है पर्मानेंट नौकरियां लगाता है घटाई जा रहे है इसी रेलवे में 1995 के आज पास लगवक सारे 18 लाग तरमचारी काम करते हैं नहीं आज उनकी संख्या 12 लाग ने आप खुद भी सोच सकने है कितने बड़े पैमाने पे पर्मानेंट पदों को घटाया जा रहा है और आज आलम ये है एक तरफ लागों पद खाली पड़े हैं फिर भी कोई वेकेंसी नहीं निकलते जो वेकेंसी यां निकलती हैं उनमें घश्काचार होता है पेपर लीक हो जाते हैं आरो ए आरो यूपी पूरिस बीटी एस्टी एसरसिस की जल ऐसे तमाम पेपर लीक हो चुके हैं आप लोग भी जानते हैं अभी नीट की धांधली में ये पता चला कि एक एक पेपर तीस लाग से पचास पचास लाग हो चाज़ा हैं हम और आप तो ये पैसा नहीं दे सकते हैं पूरी की पूरी कारस्तानी सरकार प्रतासंद दिक्षा माभियाओ की होती है और भुगत्ता कौन है? आम घरों के लोग जो लोग सालों साल तयारी दते लेकिन ये देश की विडंबना है कि टीवी, चैनल, अगबार, मीडिया, नेता मंत्रियों के लिए कहीं ये कोई मुद्दा नहीं है उनके लिए मुद्दे हैं तो जात इधर में रंग नसल अगरा पिछड़ा आज जब पूरी परिस्थिती तिनी खयावा है तो ये ज़रूरी है कि लोगों के बीच में जाया जाए, लोगों को संगधित किया जाए और एक जुट किया जाए तो कि आज अगर अपने मुद्दों पर भोलेंगे नहीं, तो कल को ये परिस्थिती और बिगड़ेगी हो सकता है ले देखे अपनी जिंदगी तो आज ले जाएंगे, लेकिन आने वाली फीडियों को क्या फविस्थ से देखे जाएंगे, ये भी सोचने वाली बात है हमारे साथ ही है, ये आपको पर्चा दिया है, पर्चा आप तक पहुँच गया है, पर्चे में और भी बाते हैं इसको पुरा विस्तार से पढ़िये पर्चे में हमारा नंबर है संपर्ट की जिए, फेस्बुक का इंस्टाग्राम का लिंक है, आप वहाँ पे जाएंगे तो आपको पता भी चलते रहेगा, कि लगाटार खिंखिन माजमों से अम इस अभ्यान को चला रहे हैं लुपकर, नाचक, संगीत, फिक्षा, साइटा, मंडल, लाइगरी तमाम माजमों से इस अभ्यान को चला रहे हैं और कोसिस कर रहे हैं कि बड़े से बड़े पहमाने पर हर जगा पे लोगों को संगटित किया जाए और एक्शू किया जाए आपके बीच भी आए हैं आपका साथ और साजोग दे साथ इस लूप में कि आप भी हमारे इस कारवा और इस मुस्रिम से जुड़िये